हेलो बच्चों, आप अपनी बुक में, Hindi की बुक में निकालिए thirty four page page number thirty four. उसमें आपको र पर उ की मात्रा लगानी सिखाई गई है। बच्चों, आपने इससे पहले देखा कि छोटे उ की मात्रा, बड़े उ की मात्रा अक्षरों पर या वर्णों पर कैसे लगती है। अब यहाँ पर आपको सिखाया जाएगा कि र पर कभी भी उ की मात्रा उसके नीचे नहीं लगती। र पर हमेशा उ की मात्रा उसके पीछे से लगती है, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है र और उसके पीछे से लगी है उ की मात्रा, छोटे उ की मात्रा, और यहाँ पर बड़े उ की मात्रा। तो र पर छोटे उ और बड़े उ की मात्रा हमेशा उसके पीछे से लगती है, कभी ऐसे नीचे नहीं लगती। जैसे आपने देखा फूल, तो फूल में क्या है, नीचे फ पर लगती है ना, ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से नहीं लगती, र पर हमेशा उ की मात्रा उसके पीछे से लगती है। तो यहाँ पे है छोटे उ की मात्रा। रुक, रुई, रुचि, गुरुजी, रुपया। यहाँ पे बड़े उ की मात्रा है। रूप, रूठा, रूठना, रूलर, रुमाल। ठीक है बच्चों, आप देखिए बोल बोल कर लिखो। रू, आपको ये छोटा रू दे रखा है बना के, र पर छोटे उ की मात्रा लगी है रू, तो आपको पहले इसे ट्रेस करना है और फिर आपको यहाँ पर खाली जगह पर रू लिखना है, छोटा रू। फिर है बड़े रू की मात्रा सिखाई गई है र पर लगानी। देखिए बच्चों, इसे ध्यान से देखिए, यहाँ पर देखिए और यहाँ देखिए, जब हम र पर छोटे उ की मात्रा लगाते तो हम एक हल्का सा डैश बनाएंगे, एक हल्का सा डैश बनाएंगे और फिर उस पर उ की मात्रा बनाएंगे। तो र पर बड़े उ की मात्रा ऐसे लगती है कि एक हल्का सा डैश बनाओ और फिर उस पर उ की मात्रा लगाओ, और ये थोड़ा सा मुड़ा हुआ भी होता है, ये उतना मुड़ा नहीं, ये हल्का सा मुड़ा हुआ होता है। तो इसकी पहचान ये है कि र पर बड़े उ की मात्रा। ठीक है, अब देखिए, देखो और लिखो। क, का, की, की, कु, कु, ये सारी मात्राएं आप सीख सक, चुके हैं। तो क पे आ की मात्रा, क पे अ मिला होता है, छोटा अ मिला होता है क में, क, तो इसमें कोई मात्रा नहीं आती, इसको सीधे आप ऐसे ही लिखेंगे। फिर क पे बड़े आ की मात्रा का, छोटी की मात्रा की, की, कु, कु। तो आप इसको अच्छे से ट्रेस कीजिए, लिखिए और फिर पढ़िए। फिर है एक एक शब्द लिखो। चा, चा पे उ की, छोटे उ की मात्रा, तो इससे हमें एक शब्द बनाना है चूहिया। चा, चा पे बड़े उ की मात्रा चू, तो इससे बनेगा चूहा। अब ध्यान से देखिए, चूहिया में छोटी उ की मात्रा है और चूहा में बड़ी उ की मात्रा। पुड़िया, प, प पे छोटे उ की मात्रा, तो पुड़िया।
प प पे बड़े ओ की मात्रा पूड़ी। ठीक है, इससे एक एक शब्द हमने बनाया। अब है गुटरू कबूतर। एक कबूतर था, वह बहुत भूखा था। नीम की डाल पर गुटर गुटर कर रहा था। रुचिका एक डलिया लाई, अमरूद चीकू कीनू भी लाई। रुचिका डलिया रखकर चली गई, घर की खिड़की खुली थी। गुटरू उड़कर भीतर आ गया। गुटरू चीकू खा रहा था, तभी रुचिका आ गई। वह कुछ बाजरा लाई, गुटरू दाना चुनकर उड़ गया। ये है कबूतर और इसका नाम है गुटरू। और ये है रुचिका। रुचिका ने क्या रखा? डलिया। डलिया में क्या है? फ्रूट। फ्रूट बास्केट है वो। ठीक है, आप देखिए, भूखा कौन था? एक कबूतर था, वह बहुत भूखा था। उसका नाम क्या था? गुटरू। तो भूखा कौन था? गुटरू। रुचिका क्या रख कर चली गई? क्या रख कर गई थी वो? डलिया। रुचिका क्या रख कर चली गई? डलिया। गुटरू भीतर कैसे आया? देखो, घर की खिड़की खुली थी, गुटरू गुटरू उड़कर भीतर आ गया। तो गुटरू भीतर कैसे आया? खिड़की से। ठीक है, गुटरू क्या खा रहा था? चीकू। गुटरू को भूख लगी थी तो वो चीकू खाने लगा। तो रुचिका ने उसे क्या दिया? बाजरा। तो गुटरू क्या खा रहा था? चीकू। इसे आपको कॉपी में करना है, ठीक है। रू या रू लिखकर नाम पूरा करो। देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, खाली जगह पे हमें सही शब्द भरना है। तो रुई, रुई में क्या होता है? छोटे र पर छोटे ऊ की मात्रा होती है, रुई। रुमाल, रुमाल में बड़ा बड़े ऊ की मात्रा आती है र पर, रुमाल। और ये ध्यान रखिए हल्का सा डैश लगाना है, फिर ऊ की मात्रा लगानी है, रुमाल। अमरूद, अमरूद में भी बड़े ऊ की मात्रा र पर, अमरूद। फिर है रुपया, ठीक है, र पर छोटे ऊ की मात्रा रुपया। तो इसे आप, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, मतलब ये हमेशा आपको याद रखना चाहिए क्योंकि बड़े होकर भी हम इसमें गलती करते हैं, ठीक है। तो इसे अच्छे से समझिए, उसे र पर छोटे ओ और बड़े ओ की मात्रा लगानी सीखिए। ओके बच्चों, आप देखिए अपना पेज पलटिए और यहाँ पर देखिए चिड़ियों के चित्र में रंग भरो। तो यहाँ पर चिड़िया के चित्र दे रखे हैं और उनमें आपको रंग भरना है। तो ये क्या है, इसे पहचानो, ये है तोता। तोता कैसे करता है? टें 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 करता है तोता। और कैसे होता है? हरा रंग का। और उसकी चोंच कैसे होती है? लाल रंग की। तो आपको इसमें ग्रीन कलर फिल करना है और इसकी चोंच में रेड कलर, ठीक है।
अब है कबूतर। कबूतर कैसी आवाज़ करता है? गुटर गूँ गुटर गूँ करता है ना। और कैसे होता है? ग्रे कलर का होता है, वाइट कलर का भी होता है। तो आप जो चाहें वो रंग इसमें भर सकते हैं। फिर है चिड़िया। चिड़िया कैसी आवाज़ करती है? ची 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 करती है ना। और कैसे कलर की होती है? ब्राउन कलर की। तो आप इसमें ब्राउन कलर भरिए। और फिर है कोयल। कोयल का रंग कैसा होता है? काला। कैसी आवाज़ करती हो? कुहू कुहू कुहू, ऐसी आवाज़ करती है ना कोयल। कोयल की आवाज़ कैसी होती है? मीठी, सुरीली। और कैसे रंग की होती है? काले रंग की। ब्लैक कलर फील कीजिए इसमें, ठीक है। अब है कौवा। कौवा कैसी आवाज़ें करता है? काव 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 करता है ना, तीखी आवाज़ होती है कौवे की। तो यहाँ पर कैसे रंग का होता है? काले रंग का। तो आप इसमें काला रंग भरिए, ठीक है बच्चों। और आप अपना, ये आपका टेन से लेके थर्टी सिक्स तक आपका, थर्टी सिक्स तक आपका फर्स्ट यूनिट टेस्ट का पोर्शन पूरा हो गया है, ठीक है बच्चों। आप अच्छे से अपने पेपर की तैयारी कीजिए, पढ़ाई कीजिए। Okay, God bless you.